Welcome to moviesisland. Movie के स्टार्टिंग में हमें एक लड़की को दिखाया जाता है। इस लड़की का नाम है सोफिया। सोफिया बाकी बच्चों के साथ लंदन के एक अनाथ आश्रम में रहती है, क्योंकि बचपन में ही उसके माता-पिता की मृत्यु हो गई थी। सोफिया रात के तीन-तीन बजे तक अनाथ आश्रम में अकेले घूमा करती है, क्योंकि उसे इंसोमिया है, जिसके कारण उसे नींद नहीं आती। यहाँ बच्चों को डराने के लिए उनकी मैट्रिन उन्हें ये कहा करती थी कि रात को झोले वाले बाबा आते हैं। उनका मानना था कि वो रात को बारह बजे आते हैं, पर सोफिया मानती थी कि वो रात के तीन बजे आते हैं। रोज की तरह जब सब सो रहे होते हैं और सोफिया अपनी बुक रीड कर रही होती है, तभी वहाँ पर बाहर से कुछ आवाज़ आती है, जिसकी वजह से सोफिया की बिल्ली बाहर चली जाती है। अब सोफिया को थोड़ा डर तो लगता है, पर वो फिर भी बाहर अपनी बिल्ली के पीछे चली जाती है, जहाँ वो देखती है कि कुछ बिल्लियों ने सड़क पर पड़े डस्टबिन को गिरा दिया है। पर तभी सोफिया देखती है कि एक बहुत बड़ा हाथ उस डस्टबिन को उठाकर सही से रख रहा है और अगले ही पल सोफिया के सामने एक बहुत बड़ा giant यानी दैत्य सामने आ जाता है। सोफिया उसे झोले वाले बाबा समझती है, जिसे मैट्रिन उन्हें डराया करती थी। सोफिया जल्दी से अपने कंबल के नीचे छुप जाती है, पर वो दैत्य सोफिया को देख चुका था, इसीलिए दैत्य सोफिया को उठाकर अपने साथ ले जाने लगता है। हम देखते हैं कि इतना बड़ा दैत्य है जो छोटे-छोटे इंसानों को बिना दिखे वहां से निकलना चाहता है। वो बड़े अलग-अलग तरीकों से इंसानों से छुपता है। कभी लैंप बन जाता है तो कभी ट्रक का सामान, तो कभी पेड़। और ऐसे ही छिपते छिपते दैत्य सोफिया को लेकर बड़े-बड़े छलांग मारता हुआ सारे झरने समुंदर पार करता हुआ अपने देश यानी giant कंट्री पहुंच जाता है और वो दैत्य सोफिया को अपने घर के अंदर ले आता है। सोफिया वहां से भागने की बहुत कोशिश करती है, पर वो दैत्य उसे फिर से पकड़ लेता है और उसे वहां से ना भागने की सख्त हिदायत देता है। ये दैत्य बहुत बड़ा और बूढ़ा होता है। दैत्य सोफिया को उठाकर पैन में रख लेता है और कहता है कि मुझे बहुत भूख लगी है, और एक सब्जी काटने लगता है जिसे कक्कड़ भूजा कहते हैं। सोफिया यहाँ डर जाती है और दैत्य से पूछती है कि आप मुझे खाने वाले हैं, तो दैत्य हंसते हुए कहता है कि मैं इंसानों को खाऊं ऐसा कभी हो नहीं सकता। दरअसल ये दैत्य एक शाकाहारी दैत्य है, ये इंसानों को नहीं खाना चाहता, इसीलिए कक्कड़ भुजा खाकर अपनी जिंदगी जैसे तैसे गुजार रहा है। अब यहाँ सोफिया दैत्य से पूछती है कि तुम मुझे यहाँ पर क्यों उठा कर लाए, तो दैत्य जवाब देता है कि तुमने मुझे देख लिया था और फिर तुम चिल्ला चिल्ला कर सबको बता देती कि तुमने एक दैत्य को देखा है, फिर इंसान यहाँ आकर हमको पकड़ते, मुझे ये सब हंगामा नहीं चाहिए, इसीलिए अब से तुम मेरे साथ यहीं रहोगी हमेशा के लिए। तभी सोफिया कहती है कि मैं यहाँ से भाग जाऊंगी, तो दैत्य कहता है कि ऐसा बिल्कुल मत करना, क्योंकि बाहर जो दैत्य हैं वो मांसाहारी दैत्य हैं जो कि इंसानों का खून के प्यासे हैं। इसके बाद दैत्य सोफिया को नाव के ऊपर रख देता है। इसके बाद वो दैत्य अपने बड़े से बैग में से कुछ चमकीले बॉटल निकालता है। सोफिया पूछती है कि उस बॉटल में क्या है। दैत्य कहता है कि सपने। सोफिया कहने लगती है कि मुझे तो सपने आते ही नहीं, क्योंकि मैं सोती ही नहीं। दरअसल सोफिया को इंसोमिया है। दैत्य सोफिया की बुक जो सोफिया के साथ ही यहाँ पर आ गई थी, उस बुक की कहानी को पढ़ने लगता है।
अब थोड़ी ही देर में सोफिया कहानी सुनते सुनते सो जाती है, जिसके बाद वो दैत्य जल्दी से बैग उठाकर एक खुफिया जगह में जाता है। फिर एक बॉटल जिसमें लाल रंग की रोशनी होती है। दूसरी ओर हम सोफिया को देखते हैं जो अपनी नींद से उठ जाती है और देखती है कि दैत्य उसी बोट में खराटे मारकर सो रहा है। सोफिया भागने का अच्छा मौका देखकर वहां से भागने लगती है। अभी वो भाग ही रही होती है कि बड़े दैत्य उसे पकड़ लेते हैं। सोफिया बहुत जोर से चिल्लाती है, पर बूढ़ा दैत्य उसकी मदद के लिए नहीं आता, जैसे कि उसे कोई फर्क नहीं पड़ता है। और वो बड़ा दैत्य सोफिया को खा लेता है और सोफिया डर के मारे उठ जाती है। दरअसल ये एक सपना था और सोफिया दैत्य से कहती है कि ये सपना आपने ही मुझे दिखाया है ना। सोफिया कहती है कि ये सपना मेरे लिए बहुत डरावना था। दैत्य कहता है कि ऐसा करना बहुत ज़रूरी था ताकि तुम यहाँ से भागने की कभी ना सोचो। वो बात कर ही रहे होते हैं कि तभी वहाँ पर एक बहुत बड़ा विशालकाय दैत्य आ धमकता है और कहता है कि तुम क्या सुबह सुबह लगातार बोले ही जा रहे हो, तुम्हारी बातों की वजह से मेरी नींद खुल गई। अब क्योंकि वो इंसानी मांस के भूखे हैं, उसे सोफिया की सुगंध आ जाती है। वो सोफिया को ढूंढने लगता है, इसीलिए सोफिया जल्दी से वहां पर रखे ककड़ भूजे में छुप जाती है। अब ये दैत्य वही ककड़ भूजा खाने के लिए उठा लेता है। ऐसे तो ये सब्जियां या फल नहीं खाते, पर आज इस बड़े दैत्य को ये ककड़ भूजे में से बड़ी अच्छी खुशबू आ रही थी। ऐसा इसलिए क्योंकि उसमें सोफिया थी। पर जैसे ही उस बूढ़े दैत्य को इसका पता चलता है, वो उसके हाथ में लटक जाता है और कहने लगता है कि तुम एक मांसाहारी दैत्य हो, तुम सब्जियां या फल नहीं खाते। तभी वो बड़ा दैत्य उस कक्कड़ भूजे को नीचे फेंक देता है और कहता है कि हाँ हाँ, मैं तो सब्जियां नहीं खाता, और वहां से बाहर चले जाता है। अब अगले सीन में हम देखते हैं कि वो बड़ा दैत्य कहीं जा रहा था, तो सोफिया उसे पूछने लगती है कि तुम कहाँ जा रहे हो। तो वो दैत्य कहता है कि मैं किसी ज़रूरी काम से बाहर जा रहा हूँ। वो सोफिया को साफ-साफ कुछ नहीं बताना चाहता है, पर सोफिया जिद करने लगती है और कहती है कि मुझे भी जानना है कि तुम कौन सा काम करते हो। उसकी जिद करने पर दैत्य सोफिया को कहता है कि मैं सपने पकड़ने जा रहा हूँ। अब ये सुनकर सोफिया और भी जिद करने लगती है और कहती है कि मुझे भी तुम्हारे साथ जाना है। अब वो दैत्य सोफिया को बाहर इसलिए नहीं ले जाना चाहता है क्योंकि बाहर उन बड़े दैत्य को अगर सोफिया के बारे में थोड़ी सी भी भनक लग गई तो मुसीबत हो जाएगी। लेकिन सोफिया अभी भी जिद कर रही होती है और आखिरकार दैत्य को सोफिया को लेकर जाना ही पड़ता है। अब जैसे ही दैत्य और सोफिया बाहर जाते हैं, वो देखते हैं कि सारे दैत्य सो रहे होते हैं, इसीलिए दैत्य जैसे तैसे उनके बीच में से होता हुआ निकलने की कोशिश करता है। बूढ़ा दैत्य बहुत कोशिश करता है कि दैत्य नींद से ना उठे, पर बदकिस्मती से सारे दैत्य उठ जाते हैं और उठकर बूढ़े दैत्य को पकड़ लेते हैं और पूछते हैं कि तुम कहाँ जा रहे हो। बूढ़ा दैत्य जवाब देते हुए कहता है कि मैं अपना काम करने जा रहा हूँ। जिसके बाद बड़े दैत्य बूढ़े दैत्य को कहते हैं कि हम नहीं चाहते कि तुम इंसानों की दुनिया में जाओ और हमारे लिए वहाँ से मुसीबत लेकर आओ।
दरअसल अगर इंसान उनमें से किसी को भी देख लेंगे तो उन सबकी जान खतरे में पड़ सकती है। इसके बाद बड़े दैत्य बूढ़े दैत्य को तंग करने लगते हैं, पर इतने में ही वहाँ पर बारिश शुरू हो जाती है, जिसे देखकर बड़े दैत्य घबराने लगते हैं, क्योंकि इन दैत्यों को पानी बिल्कुल पसंद नहीं है। यहाँ तक कि वो इतने सालों में नहाए भी नहीं हैं। इसीलिए वो सारे दैत्य यहाँ वहाँ भागने लगते हैं और जल्दी से जाकर गुफा में छिप जाते हैं। इसका फ़ायदा उठाकर बूढ़ा दैत्य जल्दी से सोफिया को अपने बैग में छिपा लेता है, जिसके बाद वो पहाड़ों से होते हुए अपना रास्ता तय करते हैं, जो रास्ता बादलों से होता हुआ सपनों की नगरी तक ले जाता है। सोफिया उन सपनों को देखकर कहती है कि ये सपने देखने में कितने सुंदर लग रहे हैं। तो दैत्य कहता है, मैं तो इनकी आवाज़ भी सुन सकता हूँ। इतना ही नहीं, मैं दुनिया की हर चीज़ की आवाज़ सुन सकता हूँ, जैसे छोटे-छोटे कीड़ों, पेड़ों और बाकी सब चीज़ों की आवाज़ भी सुन सकता हूँ। मैं दुनिया की हर छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी आवाज़ को सुन सकता हूँ। तो सोफिया मजाक में कहती है, मुझे आपकी बात पर भरोसा नहीं है। पर बूढ़ा दैत्य कहता है कि यही सच है। अब वो दोनों आगे बढ़ते हैं, जहां बूढ़ा दैत्य पानी में कूद जाता है और पीछे पीछे सोफिया भी पानी में छलांग मार देती है, जिसके बाद वो दोनों सपनों की दुनिया में पहुंच जाते हैं, यानी द लैंड ऑफ ड्रीम्स। यहाँ पर बहुत सारे टिमटिमाते छोटे-छोटे सपने होते हैं, जिसे देखकर बूढ़ा दैत्य उन्हें पकड़ने लगता है। यहाँ पर बहुत सारे रंगों के सपने होते हैं और यहाँ पर लाल रंग के बुरे सपने भी होते हैं, जिसे सोफिया पकड़ लेती है। ये देखकर बूढ़ा giant सोफिया से वो बुरे सपना ले लेता है। अब थोड़ी ही देर में वो दोनों सपने पकड़कर वापस जाने लगते हैं। अब बूढ़ा दैत्य और सोफिया की बहुत अच्छी दोस्ती हो गई थी, इसीलिए दैत्य सोफिया से एक कहानी शेयर करता है और कहता है कि मुझे इस दैत्यों के देश में सब बौना कहते हैं, पर एक बार मैं बहुत खुश था जब मुझे एक प्यारा सा दोस्त मिला था। वो इतना ही प्यारा था जितने कि तुम हो। वो मुझे बिग फ्रेंडली giant कहता था। ये सुनकर सोफिया भी कहती है कि ऐसा था, फिर ठीक है, मैं भी अब से तुमको बिग फ्रेंडली giant यानी BFG कहूँगी। इसके बाद वो लोग इंसानी दुनिया में जाते हैं, जहाँ पर वो दैत्य सोते हुए लोगों को अच्छे-अच्छे सपने देता है ताकि वो सपनों में तो खुश रह सकें। यहाँ पर हमें ये पता चलता है कि BFG बहुत अच्छे दिल का है, वो इंसानों को पसंद करता है, दूसरों को खुशी देने में ही वो विश्वास रखता है। अब सोफिया यहाँ पर BFG से सवाल जवाब कर रही होती है कि सपनों के बारे में ज़रूर आपको आपके माँ-बाप ने सिखाया होगा। BFG कहते हैं कि दैत्यों के माँ-बाप नहीं होते। अब सोफिया फिर से एक सवाल करती है कि आपकी उम्र कितनी होगी, तो BFG कहते हैं कि बस उतनी ही जितनी इस दुनिया की है, बस हम हमेशा से इंसानों से छुपते रहे हैं। सोफिया एकदम से पूछती है कि मेरा ब्लैंकेट कहाँ गया और बोलती है कि शायद वो दैत्यों से छिपते वक्त वहीं रह गया है। ये सुनकर दैत्य बहुत ज़्यादा डर जाता है और कहता है कि मैं फिर एक बार अपने उस पुराने दोस्त की तरह तुम्हें नहीं खोना चाहता, क्योंकि तुम भी तो मेरे दोस्त हो। सोफिया उसे बहुत समझाने की कोशिश करती है कि उसे कुछ नहीं होगा, पर यहाँ पर दैत्य सोफिया को एक और बात बताता है। एक बार पहले भी मेरे पास एक बहुत प्यारा दोस्त था, जैसे कि तुम हो।
और जो लाल कलर की जैकेट तुमने पाई हुई है वो भी उसी की है। उसी ने मुझे पढ़ना लिखना सिखाया। मैं उसको भी दैत्य के देश इसलिए लेकर गया था क्योंकि उसने भी मुझे तुम्हारी ही तरह इंसानों की दुनिया में देख लिया था। पर दैत्य को ना जाने मेरे दोस्त के बारे में कहाँ से पता चल गया। मैं चाहता तो उसे जल्दी से इंसानों की दुनिया में सुरक्षित छोड़ सकता था, पर मुझे ऐसा करने में बहुत ज़्यादा देरी हो गई और मैं नहीं चाहता जो उसके साथ हुआ वैसे ही तुम्हारे साथ भी हो। इसलिए दैत्य सोफिया को अनाथ आश्रम के बाहर छोड़ देता है। पर सोफिया भी बड़ी चालू होती है। वो बालकनी से छलांग मार लेती है क्योंकि उसे पता था कि उसके BFG उसे बचा लेंगे और ऐसा ही होता है। जैसे ही वो नीचे गिरने वाली होती है, दैत्य उसे पकड़ लेता है। अब ना चाहते हुए भी दैत्य सोफिया को लेकर दैत्यों की नगरी जाने लगता है और हम दूसरी ओर देखते हैं कि सारे बड़े दैत्य बड़ी बेसब्री से उनका इंतजार कर रहे होते हैं। दरअसल सारे ये जान चुके थे कि बूढ़े दैत्य के पास कोई इंसान है, इसीलिए दैत्य ब्लैंकेट की खुशबू का पीछा करते करते बूढ़े दैत्य के घर तक पहुंच जाते हैं और सोफिया को ढूंढने लगते हैं और उसके सारे घर को तहस नहस भी कर देते हैं। इसी बीच दैत्य सोफिया के ब्लैंकेट को जला देता है। इसी बीच सोफिया BFG के दोस्त के कमरे में छिप जाती है। बूढ़ा दैत्य बाकी सब दैत्य को घर से बाहर निकालने की कोशिश करता है जब तक सोफिया कमरे को देख रही होती है और उसे वहाँ रानी की एक तस्वीर मिलती है, जिसे देखकर उसे एक आइडिया आता है। वो BFG से कहती है कि BFG आपको रानी के लिए एक डरावना सपना तैयार करना होगा, जिसमें आपको ये दिखाना होगा कि वो बड़े दैत्य सारे बच्चों को खा रहे हैं और उसमें आपको हम दोनों को भी दिखाना होगा ताकि क्वीन हमको बाद में पहचान ले। BFG बिल्कुल ऐसा ही करते हैं। वो एक बहुत बुरा सपना बनाते हैं जिसमें वो अपने आप को, सोफिया को और साथ ही बहुत सारे मिसिंग बच्चों को भी डाल देते हैं, जिससे क्वीन को ऐसा लगे कि बड़े दैत्य सच में बच्चों को खा रहे हैं। अब जैसे ही वो डरावना सपना बना लेते हैं, वो सीधा क्वीन के पास जाते हैं और उसे वो सपना दे देते हैं। क्वीन वो सपना देखती है जो सोफिया और BFG उन्हें दिखाना चाहते हैं। क्वीन वो सपना देखकर बहुत ज़्यादा डर जाती है क्योंकि दैत्य बच्चों को खा रहे होते हैं। अब क्वीन ये सब बातें अपने केयरटेकर्स को बताती है, पर केयरटेकर्स कहते हैं कि आप डरिए मत क्योंकि ये सिर्फ एक सपना है। अब जैसे ही वो अखबार पढ़ते हैं, अखबार में लिखा था कि कल रात से ही बहुत सारे बच्चे मिसिंग हैं। वो हैरान होते हैं क्योंकि बिल्कुल ऐसा ही सपना क्वीन को आया था। अब जैसे ही वहाँ की केयरटेकर खिड़की पर लगे पर्दे को साइड करती है, वहाँ उन्हें सोफिया दिखाई देती है। अब सोफिया को यूं अचानक देखकर सारे चौंक जाते हैं, पर सोफिया को क्वीन ने अपने सपने में पहले ही देख लिया था, इसीलिए उन्हें समझाना मुश्किल नहीं था। अब सोफिया कहती है कि BFG भी यहाँ हैं और आपसे मिलना चाहते हैं। यहाँ सोफिया क्वीन से पहले ही प्रॉमिस करवा लेती है कि उनमें से कोई भी बूढ़े दैत्य को कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा। अब दैत्य उसके सामने आता है। वो बहुत तरीके और तहजीब से उनके सामने आता है। दरअसल सोफिया ने दैत्य को क्वीन के सामने क्या-क्या करना है पहले से ही सिखा दिया था, पर दैत्य तो आखिरकार दैत्य होता है। बूढ़ा दैत्य कुछ शब्दों के साथ हेराफेरी कर देता है।
जैसे महारानी को वो मर्जानी बोल देता है और इंसान को तो वो इंसान कहता है। यहाँ क्वीन ने जैसे वादा किया था, वो दैत्य को कोई नुकसान नहीं पहुँचाते। क्वीन उसका बहुत अच्छे से स्वागत करती है। दैत्य के लिए दावत का इंतज़ाम किया जाता है। यहाँ दैत्य क्वीन के लिए कक्कड़ भूजा का शरबत लेकर आता है। यहाँ सारे हरे रंग का शरबत पीते हैं। पीने के कुछ सेकंड्स के बाद वो सब जोरदार हवा छोड़ते हैं, जिसके बाद बूढ़ा दैत्य क्वीन को उन नौ दैत्यों के बारे में बताता है और कहता है कि वो दैत्य बच्चों को नुकसान पहुंचा सकते हैं। इसीलिए वो एक प्लान तैयार करते हैं, जिसमें वो लोग मिलिट्री तैयार करके दैत्यों के देश जाते हैं और उधर दूसरी तरफ सोफिया और बूढ़े दैत्य प्लान के अनुसार दैत्यों के लिए एक बुरा सपना बनाते हैं। अब यहाँ उनके सामने एक मुश्किल आ जाती है। बूढ़े दैत्य के सपने डालने वाली छड़ी तो इंसानी दुनिया में रह गई थी, पर प्लान के अनुसार उन्हें जल्द से जल्द बुरे सपने को दैत्य को देना था। अब यहाँ पर उन लोगों के लिए ये काम बहुत ज़्यादा रिस्की था, पर सोफिया हिम्मत करके जल्दी से उस डिब्बे को उठाकर दैत्यों के पास जाने लगती है। पर इससे पहले कि सोफिया अपना काम करती, दैत्यों का सरदार नींद से उठ जाता है और सोफिया को देखकर उसे पकड़ने की कोशिश करता है, पर सोफिया इससे पहले ही उस बोतल को ज़मीन में फेंक कर तोड़ देती है, जिससे वो सपना सभी दैत्यों की नींद में चले जाता है, जिसके कारण वो दैत्य अपने बुरे कामों पर पछताने लगते हैं। पर दैत्यों का लीडर तो पहले से ही जाग चुका था, इसीलिए उस पर सपनों का कोई असर नहीं होता। ऊपर से वो सोफिया पर हमला भी करने लगता है, पर BFG यहाँ पर टाइम से आकर दैत्य का सामना करने लगते हैं। पर बूढ़ा दैत्य साइज में बहुत ज़्यादा छोटा होता है, इसीलिए बड़ा दैत्य उसे ऊपर उठा लेता है और बूढ़े दैत्य को बस लगभग मारने ही वाला था कि तभी वहाँ पर मिलिट्री के लोग पहुँच जाते हैं और बड़े दैत्य को हाथ को पकड़ लेते हैं। साथ ही एक एक करके सभी दैत्यों को भी पकड़ लेते हैं और उन्हें एक सुनसान आइलैंड पर छोड़ देते हैं। आइलैंड पर उन्हें इसलिए छोड़ा गया था क्योंकि आइलैंड के चारों तरफ पानी ही पानी था, तो वो वहाँ से भाग तो बिल्कुल नहीं पाएंगे। और उन्हें खाने के लिए सिर्फ सब्जियां और सब्जियों के बीज दिए जाते हैं। अब इनको सिर्फ सब्जी ही खानी पड़ेगी अपनी पूरी ज़िंदगी। इसके बाद सोफिया को दिखाया जाता है, जो अब क्वीन के महल में उन्हीं के साथ रहती है और BFG से कभी-कभी बात कर लिया करती है, क्योंकि उनको तो सारी आवाज़ सुनाई देती है। वहीं दूसरी ओर हम BFG को देखते हैं, जो अपने पूरे दैत्यों की दुनिया में हरियाली ही हरियाली कर देते हैं, क्योंकि वो अब कक्कड़ भूजा के साथ साथ बाकी सभी सब्जियों को भी उगाने लगे हैं। सोफिया यहाँ पर सुबह होते ही अपनी BFG को गुड मॉर्निंग विश करती है, जो BFG सुन लेते हैं और खुश होते हैं। और इसी के साथ हमारी ये मूवी यहीं पर ख़त्म हो जाती है।
अगर आपने हमारी पिछली वीडियो को नहीं देखा है तो वीडियो को देखने के लिए स्क्रीन पर दिए गए वीडियो को क्लिक कर उन वीडियो को भी इंजॉय करें।